Hello everyone, welcome back to Organised Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। तो आज जो हम वर्कशीट करने वाले हैं वो है कक्षा दो की हिंदी की कार्यपत्रिका। नम पाठ्य पुस्तक का नाम है रिमझिम और पाठ है अधिक बलवान कौन। तो यहाँ पे सभी विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पे शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखेंगे। तो आइए देखते हैं इस वर्कशीट में हमें क्या दिया गया है। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा है कि आप स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हमने पाठ अधिक बलवान कौन पढ़ा और जाना कि कैसे सूरज ने अपनी सूझबूझ से हवा को हरा दिया। आइए आज फिर से कहानी को दोहराते हुए नीचे गए दिए गए वाक्यों को बोलकर पढ़ते हैं और चित्रों को पहचान कर खाली स्थान भरते हैं। आप संकेत शब्दों की सहायता भी ले सकते हैं। तो जो पिछली वर्कशीट में जो हमने स्टोरी पढ़ी थी बेटा, उसी को आज ये रिपीट करेंगे और वाक्यों को बोलकर पढ़ना है और चित्रों को पहचान कर खाली स्थान भरना है। तो हमें ये जो ये स्टोरी है ये दी गई है और इसके संकेत शब्द यहाँ पे दिए गए हैं बेटा। ये पूरी कहानी है और ये कहानी के संकेत शब्द है। तो इन संकेत शब्दों का इस्तेमाल करते हुए इस कहानी को पूरा करना है। तो कहानी में क्या है, एक बार डैश और डैश में बहस छिड़ गई। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक बार हवा और सूरज में बहस छिड़ गई। दोनों ने एक डैश का डैश उतरवाने की शर्त लगाई। तो दोनों ने क्या, एक आदमी का कोट उतरवाने की शर्त लगाई। अब ये फिर से क्या आ गई, हवा ज़ोर ज़ोर से चलने लगी और उसने कोट ज़ोर से पकड़ लिया। फिर ये क्या है, सूरज बहुत ज़ोर से चमकने लगा। गर्मी लगने के कारण ये कौन है, आदमी ने कोट उतार दिया। इस तरह आखिर में कौन जीत गया, ये क्या बना हुआ है, सूरज। तो ये हमारे पास पिछली जो वर्कशीट थी उसमें भी ये स्टोरी दी गई थी और आशा है आप सभी ने अभी फिर से ये स्टोरी बोल बोल कर पढ़ी होगी संकेत शब्दों का इस्तेमाल करते हुए। तो उसके अलावा अब हमें बच्चों नीचे दिए गए सभी चित्रों को पहचानिए तथा गर्मी के मौसम में प्रयोग होने वाली वस्तुओं के बारे में तीन वाक्य बोलकर अपने अध्यापक या अध्यापिका से साझा कीजिए। तो सभी बच्चों को क्या करना है, ये नीचे कुछ चित्र दिए गए हैं और इनमें से ये बताना कि इनमें से गर्मी में कौन सी कौन सी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं और इन चीज़ों के बारे में तीन तीन वाक्य बोलने हैं और अपनी वॉइस रिकॉर्ड करके आप व्हाट्सएप के माध्यम से अपने अध्यापक या अध्यापिका से साझा कर सकते हैं। तो जैसे ये पहले नंबर पर है, ये क्या है, एक पंखा। तो क्या ये गर्मी में इस्तेमाल होता है? तो ये गर्मी में इस्तेमाल होता है। तो सभी बच्चे इस पर तीन वाक्य बोलेंगे और अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करके व्हाट्सएप के थ्रू अपने अध्यापक या अध्यापिका से साझा करेंगे।
ये रेनकोट है तो ये गर्मी में इस्तेमाल नहीं होता। ये है तीसरे नंबर पे हमारी आइसक्रीम, तो ये भी गर्मी में ही खाई जाती है। ये चौथे नंबर पे फिर से ये हमारा सर्दी के मौसम में इस्तेमाल होने वाली चीज़ है। ये हमारी कोल्ड ड्रिंक या फिर ठंडा पानी है, ये भी गर्मी में इस्तेमाल किया जाता है। ये भी हमारी गर्मी में इस्तेमाल नहीं होगी। फिर ये तरबूज है, तो ये तरबूज कौन से मौसम में खाया जाता है? ये गर्मी के मौसम में खाया जाता है। और अम्ब्रेला तो हम किसमें, बारिश वाले सीज़न में इस्तेमाल करते हैं। तो सभी बच्चों को पता चल गया कि कौन सी तीन चीज़ें यहाँ पे चार चीज़ें जो हैं ये हमारे पास गर्मी में इस्तेमाल होने वाली हैं और सभी बच्चे इन पे तीन तीन वाक्य बोलेंगे और अपने अध्यापक या अध्यापिका से साझा करेंगे। तो अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि बच्चों को बताएँ कि हमें अपने घर के बुज़ुर्ग लोगों का ध्यान रखना चाहिए। सभी बच्चों को आप प्लीज़ बताएँगे कि हमें अब हमारे घर में जितने भी बुज़ुर्ग बूढ़े लोग हैं उनका ध्यान रखना चाहिए, उनका आदर सम्मान करना है, उनकी देखभाल करनी चाहिए तथा उनके साथ समय बिताना बहुत ज़रूरी होता है। घर के बुज़ुर्ग सदस्यों के साथ होने से घर परिवार सुखी रहता है। ऐसा करने से क्या रहेगा, हमारा घर परिवार सुखी रहेगा। तो कोविड नाइन्टीन के दौरान जो अपेक्षित व्यवहार करना है और सभी बच्चों को और उनके परिवार वालों को कि अपने हाथों को साबुन व पानी से नियमित रूप से धोएंगे। आशा है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।